Sunrisers हैदराबाद की टीम ने आज इतिहास बना दिया 10 विकेट से न सिर्फ जीत हासिल करी बलकी 9. चार ओवर में जीत हासिल करके अलग ही किर्तिमान बना दिया लेकिन लखनव सुपर जाइंस की शर्मनाक हार के बाद पत्नी अथिया शेटी और राहुल के ससुर सुनील शेटी काफी ज्यादा बॉकलाते हुए नजर आये राहुल और ट्रेविस हेड कोडो लेकर दोनों ने क उत्री लखनव की टीम की शुरुआत तो अच्छी नहीं रही डिकॉग दोरान बनाकर आउट हुए थे स्टोइनस भी सिर्फ तीन रन ही बना सके राहुल ने धीमी गती से बल्लेबाजी गई और 33 गेंद में 29 रन बनाएं अंत में हुण ने 26 गेंद में 48 रन की तेस पारी खेली तो 30 गेंद में 55 रन बडोनी ने भी लगाए जिसके चलते टीम 20 ओवर में 165 रन तक पहुँच पाई और उसके जवाब में बल्लेबाजी करने उत्री संराइजर्स हैदराबाद की शुरुआत बेहत ताबर तोड रही हर बार ट्रेविस हेड ने अपना अर्धश तक पूरा कर लिया था 5 ओवर में टीम 80 के आंकडे को पार कर चुकी थी आपकी जानकारी के लिए बता दे कि दोनों ही तरफ से बल्लेबाजी में तूफानी 6 देखने को मिले अभिशेक शर्मा ने 28 गेंद में 75 रन की नाबात पारी खे स्टार सुनील शेटी उन्होंने कहा काफी ज्यादा खराब बल्लेबाजी लखनाव की टीम की तरफ से देखने को मिली उन्होंने कहा बल्लेबाजी शर्मनाक रही टॉप ओर्डर पूरी तरह से फैल रहा जिसके चलते राहुल एक बड़ी पारी खेल ही नहीं सके धीमी गत पर दी वह बहुत ही खतरनाक खिलाडी है बिल्कुल भी नहीं बक्षने को तयार है किसी भी टीम को उन्हीं की खतरनाक बल्लेबाजी के चलते हमारे टीम लखनाव इस मुकाबले को शर्मनाक तरीके से हारी है अभिशेक कभी पूरा योगदान रहा है लखनाव को नीचा द तो टीम एक बड़े स्कोर की तरफ पहुचती और टीम को जीत मिलने की ज्यादा चांसेस रहते लेकिन उन्होंने कहा सामान्य से स्कोर टीम ने उनके सामने बनाया जो हमेशा से ही बड़े स्कोर बनाते आ रहे हैं हेड और अभिशेक काफी ज्यादा खतरना खिलाडी है इन इसकी जिम्मेदार ट्रेविस हेड और अभिशेक शर्मा है इस तरह से पत्नी अथिया ने अपना रियेक्शन दिया लेकिन आप सभी को क्या लगता है किस वज़ा से हारी लखनव की टीम कमेंट सेक्शन में बताएगा